आज हम खड़े हैं इंदोर शहर के पिपली बजार लाज जेन मंदीर पर ये मंदीर अपने आप में कहीं गुणों को और अपनी प्राचिंता को लेकर के बहुत प्रसिद है आज हम इस मंदीर के विशे में संपुर जानकारी प्राप करने का पुरा प्रयास करेंगे आज हम इस मंदीर के बारे में दर्शन भी करेंगे और बात करेंगे कि यहां किन-किन बिमारियों का ग्यारंटी के साथ में बहुती विश्वास और शद्दा के साथ हैं और टाइट फाइट पिलिया चिवकरन पॉक्स की बिमारियों से निजात पाते हैं यह मंदीर के बारे में यहां के जो पंडिजी हैं ग्रभी शर्मा उनसे काक्ष्यों की जानकाई प्रयास करेंगे और साथ ही आज के दर्शन इस मंदीर में आपको करने को मिलेंगे लाख वाला बहरव की आप राजित हैं जिनकी आरती हर रईवार को बहुत ही भव रूप से होती है हर रईवार प्लस शाथ ही हम दिखाएंगे बड़ी बदर बाबा जिनका इस मंदीर में भक्तों का ऐसा अटुड विश्वास है जो भक्त रोतावा आता है वो इस मंदीर से हस्तावा जाता है यहां गूंगे को जुवान मिलती है और रोग्यों को यहां पर जो है हर प्रकार से जुवाव बने बत्र का अशिवा इनके अभिशेक से मरावा पानी उनके कहीं सारे रोगों से उन्हें मुक्ति पतान करके आ पूरा मंदीर संग मार्बर मार्बल से बनाया गया है अब तड़ा में पंडीजे से कहुआ की अंदर जो विराज़त परवू है इन सक के बारे में कुछ वता पाएं कहुआ विराज़त है अजीतनावत बभवान करीब 6500-800 पुरानी बभवान जी की प्रतिमा जी है उपर प्रतिमा जी बभवान है वह 7500-800 पुरानी बभवान है मंदीर बोत प्राचिन है बभव्य मुर्भ है मनी बद्र बभवा की वह सुब अभिशेक होता है अभिशेक होने बाद इनका अभिशेक का पानी जनरल पब्लिक को दिया जाता है काई फाइट पीले माताजी यहां से पानी बभवान है एक बार ठीक हो जाता है और विशेज बात इस मंदीर की जो यह है कि जो रोगी आते हैं उनसे किसी पाकार का कोई भी शुल्क आगे रहकर का चलकर नहीं लिया जाता है सिर्फ शद्धा से सुमन या अर्पित की जाते हैं वही बाबा को सिद्कार रिये हो सबसे लिए कि आज सक कई सारे भगतों का इंदोर शहर और इंदोर शहर के बहार के भगतों का यहां अटुड विश्वा से हर रईवार यहां भव्वे आर्थी और चमतकरिक आर्थी का लाग मर्गरण प्लाप करते हैं कई नं कंदोर में पूरे बहुत बढ़ी बात जो शरम रस जने बता है कि नाखोड़ा चालीसाय जो होती है इंधोर में पूरे इंदोर शेहर के प्रचलम नंदिर चलन हैं पुरे विश्वर्म हे बता है इस मंदिर के बारे में बहुत ही ऐसी बात आया पताने जा रहे हैं आपको हम जिस मंदिर में गोड़ी पळबा का पर्वी ववयता और सहात ध्रन की ओजस्ता के साथ बना जाता है सुबह दहा चड़ा है उसको भाय म्नि मुद्ध गांक पर्शाथ चड़ाने बाद में जोबी ऊपपली का गती हैं पुजन वाले, सुबह आट बहे पर्शाज चलू होता है, बारव बहे तक पर्शाज वित्रन होता है पर्शाद आ कर रहता है था पर्शाद रहता है गोड़ी पड़वा की दिन, खोपरा, पेड़े, धनिया, गोड़ और सुकड़ी का यहां के दर्शाद अब फस्तोर पर जो मंदीर है नेवनाज जी भगवान का, अब उनके हम दर्शन करेंगे, अब पर मंदीर बाद चोके हैं हम, और अब मंदीर बहुत बड़े एक शेत्रे बनाया हुआ हुआ है, जहां पर की एक काफेचे संख्याए भक्त, यहां पर भक्त का बजन का आन। देते हैं, अकतित होते हैं और बहुत ही यहां की प्रतिभा यहां की महिमा अपरम पार है। अधशन करेंगे यहां की बुल प्रतिमा के। यह क्या पता कुछ अनकरीम आए था, आखातीज भी यहां पर कुछ पर मनाया जाता है। कपे अभी जगारे से पिर नियुकल से पुझे करते भव्यान का था भाइन्हान भुष्यक करते बहुन का था शुबी कि निपतने कि प्रेस्चार के बीजिये जर्शन के वह पाड़न परी आपका पर्साद गिरन करता है यह लिए परम पर अमहें कई सालों चल रही है लगबा लगबा एक बाई तक हम विशेस था तरिती करने के लघवान का आधिनाज भगवान का आभिशेक होता है अब यह पारना हुआ तो वह इसी ही से हुआ था उसके बाद में परंपर चल रहे हैं जेन मंधिरों में शिद्य चक्र आप देखें तो पर शिद्य चक्र मंदल यह सिद्य चक्र मंदल की भी सापना यहाँ पर है एक ऐसा दर्शन जो विश्वर में एक मात्र पिपली बजाज लाल मंदरे पर ही दर्शन कर पाते हैं 170 क्रिदंकरोगा पर टमुल नायक शिरी अजीना जी का एक बहुती भवे दर्शन की रूप में 170 क्रिदंकरोगा एक साथ दर्शन प्राप करना अपने आप में एक बहुत बड़ा अनुभाव है जो कि हम इस मंदिर में आकर के प्राप कर सकते हैं काफी नज्दिक से 170 कि थंकोरगा एक साथ दर्शन जो की मेरे ग्यान के साब से ऐसा मनायता है कि शायद विश्वर में मातर एक ही जगे ये हमको दर्शन प्राप करने के सुबाद के प्राप होता है इंदोर शेयर के लाल जैन मंदिर में कि यह मंदिर शुरू से यहां में गश्वर में ऐसके पीछ कानिया को लेगे कुछ बात है इन आट बता है है कि यह मंदिर सद्यों पहले राजवाड़ा पना तो यह मंदिर शीयगंच गया जो आज शीयगंच नाम से प्रसीदेंग वहां के उस जमाने कि राजा महराज है तो वो फिर उन्हों नग्क्की करने बाद एक मंदिर शीविलास पलेस ट्रांसफर किया गया है वो शीविलास पलेस में कुछ इमार्दे बनी हैं वो राजा महराज हो खोगी पिर उनको जगा पर इपर इस जगा हम को पिपलि अजार में दी गई मेरे पिता जी ने पच्पन साल नहां सर्विस की है उनकी सर्विस करने बाद में मुझे मंदिर सोपा ट्रष्ट मंदल ने संगुनिस्तों पिंचान्डू से मंदिर में समाल रहा हूं और हमारे मंदिर के मुझे करता दरता है रतनलाल जी बोरा महेंदर सिंग जी बोरा और अभी अर्तमान इस्तिती में अजय सिंग जी बोरा समाल रहे मंदिर इनकी दुकाने मारुटे बज़ार में तमाउकू की नाम से दुकान प्रसिदे तमाउकू की दुकाने मारुटे बज जो एक प्टन की लोग है र्जातान सानातन की लोग हैं सभीmeno संदेश चाहें है या कुछ कहना चाहें तो ड्मारे यह धिसास्ता है कि मनले कि समाज में मनिपत्रजी वोलते हैं सानाता ने दर्म मोती बाबा बोलते हैं, पुरे इंदोर में, पुरे मद्य परजेस में मंदिर परसित है, यहां से जो मद्य बाबा का अभिशेक होता है, वो हम जल देते सबको, उस जल से टाई-फाइ, पीलिया और माताजी ठीक होता है, उसके बात में जो आपी ठीक हो जात एक बहुत बड़ी चीज की सो डेड़ सो वर्षों से प्रहें चलनी परंपरा, एक मोती जरा, पीलिया जैसी घातक इमारियां है, जहां ऐलोपती हार जाता है, वहां कहते हैं की बीविशिक्तिया काम आती है, उसी बीविशिक्तियों को संजोएवे, यह उप्लियार का लाल जैन मंदिन, मने उतरावा की जैए हो, आजनात पुपान की जैए हो